वेल, आज इस वीडियो में हम समझने वाले हैं कि Paper Trading क्या होती है, जिसे हम बोलते हैं फॉरवर्ड टेस्टिंग भी, कि आप बिना पैसे लगाए भी Trade करते हो। और वो क्यों करते हो? क्योंकि आपको ऐसा लगता है कि अगर मैं सीधा लाइव मार्केट में गया तो आते ही अगर मेरा नुकसान हो गया फिर क्या होगा। तो आप पहले अपनी स्ट्रैटेजी को ट्राई करना चाहते हो, या फिर आपने किसी यूट्यूबर की स्ट्रैटेजी सुनी, किसी ट्विटर पे, इंस्टाग्राम पे किसी बंदे ने बोला ये मेरी बेस्ट स्ट्रैटेजी है, इसके आगे दुनिया की सारी स्ट्रैटेजी फेल है, तो भाई टेस्ट तो कर लो उसे। आप दो चीजें करते हो, एक तो आप बैक टेस्ट करते हो और फिर आप फॉरवर्ड टेस्ट करते हो। फॉरवर्ड टेस्ट पैसा लगाकर भी हो सकता है और पेपर पर भी हो सकता है। पेपर का मतलब आज के डेट में पेपर पे कुछ नहीं करना होता। आज की डेट में आपके पास सॉफ्टवेयर है जिस पर आप Paper Trading कर सकते हो। ये उन लोगों के लिए बेस्ट है जो अभी नए हैं। हो सकता है आप एक कॉलेज स्टूडेंट हो, पैसे नहीं है, बट आप कुछ टाइम तक अपनी स्ट्रैटेजी या किसी और की स्ट्रैटेजी ट्राई करना चाहते हो, या फिर आपको पैसा बढ़ाना है, अभी आप कम कैपिटल से डिप्लॉय करके देखना चाहते हो, तो उन लोगों के लिए बहुत अच्छा होता है। अब Paper Trading के लिए हम एक प्लेटफॉर्म यूज करने वाले हैं algorooms. algorooms पर आप जब जाते हो तो मैं आपको एग्जैक्टली अभी दिखाऊंगा और समझाऊंगा कि चीजें किस तरीके से काम करती है। मैंने थोड़ा सा जूम आउट कर लेता हूं। अब यहां पर हम स्ट्रैटेजीज पर जाते हैं। आप अपनी खुद की कोई भी स्ट्रैटेजी बना सकते हो, जैसे निफ्टी बैंक निफ्टी फिन निफ्टी पर आप कोई भी स्ट्रैटेजी बना सकते हो। मैं आपको सिंपली दिखाता हूं। मान लेते हैं यहाँ पे कुछ टेम्पलेट्स हैं। अब मुझे इन पे पेपर Trade करना है। मैं कहता हूं कि भाई ये एल्गो रूम पर जो स्ट्रैटेजी है ये कैसा परफॉर्म करेंगी, ये पैसा देंगी भी या नहीं देंगी। किसी ने बोला कि भाई ये स्ट्रैटेजी अच्छी, आपने हमारी वीडियोस में सुना, आपने कुछ और यूट्यूबर्स हैं जो algorooms के ऊपर वीडियोस बना रहे हैं, आपको लगता है ये स्ट्रैटेजी तो बोल रहे हैं बट इस पे पैसा लगाने से पहले मैं इसे चेक करना चाहता हूं। तो आप कुछ नहीं करते, आप कोई भी स्ट्रैटेजी को या तो आप क्रिएट कर लेते हैं जैसे मैंने बोला, या फिर आप स्ट्रैटेजी टेम्पलेट पर जाते हैं और आप कहते हैं भाई ये एक स्ट्रैटेजी है स्नाइपर, स्नाइपर ऑप्शन बाइंग की एक स्ट्रैटेजी है जिसमें ये बोलते हैं कि भाई अगर आप इसे लगभग दो लॉट से चलाते हो तो एक हजार रुपए आपका बुक हो जाता है, और लगभग दो लॉट से चलाने के आपके क्या आठ दस हजार रुपए जो लगते हैं, तो आठ दस हजार रुपए पे हजार रुपए बुक हो रहा है और आपका लॉस भी डिफाइंड है। तो अगर ये स्ट्रैटेजी मैं चलाऊंगा तो क्या पैसा बनेगा? मैं कम से कम इसे हफ्ता भर, दस दिन, एक महीना चला के देखना चाहता हूं और पेपर Trade करना चाहता हूं। तो जब आप डिप्लॉय करते हो किसी भी स्ट्रैटेजी को, डिप्लॉय now पे क्लिक करते हो, आप यहां पर एग्जांपल मैंने बोला दो लॉट से हजार रुपए यहां पे डिफाइंड है, और ज्यादा से ज्यादा लॉस आप पहले से सेट कर सकते हो कि मुझे ढाई हजार से ऊपर का लॉस नहीं लेना, ये मैक्सिमम है। हो सकता है दो सौ रुपए का लॉस हो, सकता है पांच सौ रुपए का लॉस हो, बट ये मैक्सिमम आप उसे कंडीशन देते हो रन करने की। अब यहां पर आप अपना ब्रोकर सिलेक्ट करते हो, आपका जो भी ब्रोकर है, Upstox है, स्टॉक्स कार्ट है, आप ब्रोकर ऐड कर सकते हो algorooms पर, और अपनी स्ट्रैटेजी की एक स्क्योर ऑफ टाइमिंग भी होता है। अब देखिए यहां पर डिप्लॉयमेंट टाइप दो है, एक है लाइव, एक है पेपर। जब आप लाइव और पेपर में से एक डिसाइड कर लेते हो, अगेन हम Paper Trading के ऊपर बात कर रहे हैं, तो हम पेपर पे डिप्लॉय करना चाहते हैं। अब जैसे हम एक्सेप्ट करके डिप्लॉय करेंगे, डिप्लॉय हो जाएगा। अब डिप्लॉय होके क्या होगा, चलिए मैं आपके सामने दिखाता हूं।
एग्जाम्पल मैं ये ब्रोकर पे जाके ये स्ट्रैटेजी को यहाँ पर डिप्लॉय कर देता हूँ। जब मैंने डिप्लॉय किया तो मेरी यहाँ पर सारी स्ट्रैटेजीज मैं एग्जाम्पल के लिए खोल लेता हूँ, ये सारी स्ट्रैटेजीज लाइव पर डिप्लॉयड है जो आज चली थी, जिनका पीएनएल आपको यहाँ पर दिखेगा। आज यहाँ पर कोई पीएनएल नहीं दिख रहा क्योंकि ये तो अभी हमने आपके सामने डिप्लॉय ही करी है। तो ये स्ट्रैटेजी पर लाइव और पेपर, लाइव और पेपर का मतलब क्या है कि ये पेपर पर है, ये लाइव नहीं है। अगर आपको जो भी इसका पीएनएल होगा वो वहां पर बिल्कुल एज इट इज दिखेगा कि इसने क्या Trade लिया होता है। जैसे कोई भी यहां पर मैं स्ट्रैटेजी खोलता हूं, इस स्ट्रैटेजी ने क्या किया, इस स्ट्रैटेजी ने ये ये Trade लिए, इतने बजे लिए, ये एंट्री प्राइस था, ये टारगेट है, ये एग्जिट प्राइस है, एलटीपी, ये सब कुछ दिखेगा, कितने बजे क्या हुआ। उसी तरीके से पेपर पर भी सेम टू सेम दिखेगा। बट अब क्या है कि आपका रियल Money नहीं लगा हुआ, बट जो होता रियल में वो यहां पर आपको दिख रहा है। तो इस तरीके से कोई भी स्ट्रैटेजी को आप एक हफ्ता, दस दिन, एक महीना डिप्लॉय करके देखो, जब आप उससे सेटिस्फाइड हो तब उस पर थोड़ा कम पैसा लगाओ और प्रॉफिट बन रहा हो तो और पैसे लगाओ। तो ये तरीका होता है पेपर पे Trade करने का, Paper Trading करने का। अब इसी तरीके से you can have multiple strategies. आपका जो भी ब्रोकर है आप यहां पर जाके कनेक्ट कर सकते हो। और algorooms के ऊपर हमने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया हुआ है Algo Trading के ऊपर। अगर आपको डिटेल जाननी है सॉफ्टवेयर की, इसे कैसे यूज करना है, तो आई बटन पे लिंक है, एंड स्क्रीन पर लिंक है, आप जाके देख सकते हो। तो वैसे तो बड़ा सिंपल है, मैं फिर भी बता देता हूं। आपका जो भी ब्रोकर आप सिलेक्ट कीजिए, सेलेक्ट करने के बाद जो भी स्ट्रैटेजी आपकी है, आप एग्जांपल स्ट्रैटेजी टेम्पलेट से आपको लगता है मुझे एडवांस डेल्टा न्यूट्रल चलाना है, ऐड टू माई स्ट्रैटेजी करो, इसके आगे कुछ भी लिख दो जो आपको लिखना हो। मैं कहता हूं इसके आगे टेस्ट लिख दिया, डुप्लीकेट किया, ये मेरी माई स्ट्रैटेजीज में आ गया। मैं इसे बैक टेस्ट करके देख सकता हूं कि ये कितना प्रॉफिट दे रहा है। एग्जाम्पल मैं देखता हूं यहाँ पर इसका कितना प्रॉफिट आया, मैं देख सकता हूं उसका क्या प्रॉफिट है। और उसके बाद वहीं से माई स्ट्रैटेजी से जाके इसे डिप्लॉय कर सकते हैं। डिप्लॉय पेपर पर भी कर सकते हैं, लाइव भी कर सकते हैं। तो मैंने बोला आज हम Paper Trading की बात कर रहे हैं, तो ये बताना जरूरी है कि आप Paper Trading किस तरीके से कर सकते हो। अभी क्या कर रहा है, ये लोड कर रहा है दो साल के सारे ट्रेड्स लेकर देख रहा है और आपको फिर बताएगा कि आपका प्रॉफिट एंड लॉस जो भी होता वो क्या होता। तो ये इसका प्रॉफिट रहता है, ये इसका ड्रॉडाउन रहता है, ये इसका चार्ट है कि ये किस तरीके से प्रॉफिट देता, और आप इनकी डिटेल्स पढ़ सकते हैं। अब अगर आपकी कोई भी स्ट्रैटेजी है, जैसे ये एक स्ट्रैटेजी है मेरे पास, तो मैं अगर इसे डिप्लॉय करना चाहता हूं तो बड़ा सिंपल है, मैं यहां पर जाऊंगा, डिप्लॉय बटन पर क्लिक करूंगा और डिप्लॉय के बाद ब्रोकर सेलेक्ट करूंगा। एग्जाम्पल मेरे को इस पर चलाना है और मुझे पेपर पर चलाना है, कितने लॉट से चलाना है, उसको मैक्स लॉस पहले से डिफाइंड है, एक्सेप्ट किया, डिप्लॉय कर दिया। तो अब ये डिप्लॉय हो गया है। अब इस पर पेपर Trade होगा, इस पर रियल Trade नहीं होगा। तो यहां पर भी आप देख सकते हो, मैं जाता हूं तो देखिए ये दो पेपर पर चल रही हैं जो कि मुझे अलग से दिखेंगी। सो आई होप आपको Paper Trading का कॉन्सेप्ट बिल्कुल सिंपलेस्ट वे में इस वीडियो में समझ आ गया होगा, कैसे करना है, क्या करना है ये भी समझ आ गया होगा। फिर भी अगर आपके कुछ सवाल आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं। इस वीडियो को आप शेयर कर सकते हैं जिससे मैक्सिमम लोगों तक ये वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन पहुंचे। अपना प्यार देने के लिए लाइक कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिएगा जिससे आने वाली एक भी वीडियो आपकी मिस ना हो। algorooms का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पिन कमेंट में मिल जाएगा। We will see you in the next video. Till the time you go self made and जय हिंद।